माँ अन्नपूर्णा की साधना। वैसे हम कहेंगे कि आप सबको माँ अन्नपूर्णा की साधना एक बार अवश्य करना चाहिए। माँ अन्नपूर्णा की साधना से आपको जीवन में कभी दुख नहीं होता है और आपको धन धान्य की वृद्धि होती है। यही नहीं, कैसा भी समय आ जाए संसार में, लेकिन माँ अन्नपूर्णा आपको अन्न अवश्य देंगी। आपकी हर परेशानियों को हरने की क्षमता रखती है। वैसे आप सभी जानते होंगे कि माँ अन्नपूर्णा का एकमेव मंदिर काशी में है, जिसकी मूर्ति भी गायब हो गई थी, अभी हाल ही में मिली है। वो भी कनाडा में मिली, अंग्रेज उसे ले गए थे, लेकिन मंदिर केवल एक ही है और बहुत ही शक्तिशाली देवी है। उनका मंत्र, उनका विधान समझिए आप। उनका मंत्र है, ओम नमो अन्नपूर्णा अन्नपूरे घृत पुरे गणेश देवता पाणी पुरे ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों देवता मेरी भक्ति, गुरु की शक्ति, गुरु गोरखनाथ की वाचा फुए। अब विधान समझिए, इसकी सिद्धि के लिए आपको एक लाख मंत्र जाप करना है, फिर ब्रह्म भोज कराना है, ब्राह्मणों को खिलाना है, और जो सामग्री आप खिलाएंगे उसमें थोड़ा सा निकाल करके आप माँ अन्नपूर्णा को भोग दे और एक भाग कुएं में डाले, एक हाथ से जल का लोटा भर के लाए और फिर दीपक जला के कोठा में अर्थात एक कमरे में अन्नपूर्णा और वरुण देवता दोनों की पूजन करे और फिर एक माला की जाप करके ब्राह्मण को भोजन कराए। आप देखेंगे कि आपके यहाँ कभी अन्न की कमी नहीं होगी, कैसे ही परिस्थिति आ जाए, लेकिन माँ अन्नपूर्णा के आशीर्वाद से आपका भंडारा भरते ही हो रहेगा, आप हमेशा सफल होंगे। ये बहुत ही शक्तिशाली मंत्र है जिसकी सहायता से आप बड़े से बड़ा कार्य कर सकते हैं। अगर माँ अन्नपूर्णा प्रसन्न हो गई तो आपके जीवन में सफलता ही सफलता, और वो अंत तक आपका साथ अवश्य देंगी। लेकिन एक लाख जप कई बार लोग सोचेंगे कि मुश्किल है, तो आप छोटा अनुष्ठान भी कर सकते हैं, जैसे ग्यारह हज़ार जप का, इक्कीस हज़ार जप का या इक्यावन हज़ार जप का। लेकिन असली अनुष्ठान तो एक लाख मंत्र का ही है। जय माँ अन्नपूर्णा।